पहले डालेंगे फिर निकालेंगे फिर डालेंगे फिर निकालेंगे और निकालते रहेंगे और डालते रहेंगे और निकालते रहेंगे और डालते रहेंगे।
इसका क्या
ये ये कैसी कैसी बातें कर रहे हैं भाई?
बाबर आजम टीम से अंदर बाहर अंदर बाहर, अब यही होगा इनका, जैसे इनका कैप्टेंसी के साथ हो रहा है ना कि कभी कैप्टेंसी में आ गए कभी चले गए, कभी कैप्टेंसी के अंदर कभी कैप्टेंसी के बाहर।
ओ हाँ। अरे।
अब पाकिस्तान की टीम के अंदर भी इनका लगभग यही रहा रहे, लगा रहेगा जब तक कप्तानी नहीं मिलती है वापस।
ओ अच्छा ये अंदर बाहर है। मुझे लगा जब पाकिस्तान अच्छा ये अलग बात है, पर देखो यही हुआ है कि बाबर आज़म ने, आप सभी को पता है, हम इस पे दो तीन वीडियोस कर चुके हैं कि पाकिस्तान में जो बाबर आज़म है, जो कैप्टन थे, उन्होंने रिज़ाइन कर दिया बिल्कुल पहले की तरह, जब उन्होंने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से पहले रिज़ाइन कर दिया था, और मतलब ओडीआई वर्ल्ड कप के बाद जब सब कह रहे थे सब चेंज होगा, उसके बाद वो फिर उनको वापस बुला लिया गया टी ट्वेंटी कैप्टन बनो।
नहीं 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 करेक्ट। वो बीच में शाइन, बीच में शाहीन बने, फिर दोबारा बाबर बने, बाबर ने फिर छोड़ दिया।
हाँ।
अब वो कह रहे हैं बाबर कि मैंने तो कैप्टनसी जब इन्होंने पीछे छोड़ी थी, कहते मैं तो पहले फैसला ले चुका था, मैं तो अपनी टीम को और पीसीबी को इन्फॉर्म कर चुका था जैसे ही टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से हम हार के आए थे।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो ये तो अब बस अनाउंसमेंट हो रही है और इससे ज्यादा कुछ नहीं है। तो बाबर आजम वो पूरा माहौल बना के बैठे हैं। <laughs> दूसरा ये भी है कि बाबर आजम अब जब टीम से बाहर चले गए, एक तो सबसे बड़ी बेइज्जती, इतनी बड़ी बेइज्जती, मैं क्या लख लानत है, इतनी लख दी लानत।
हाँ। हम्म। हम्म। <laughs> क्या लक? अच्छा ला, ला, मेरे को लगा पाकिस्तान के बारे में कुछ कह रहे।
हाँ नहीं नहीं नहीं, मैं कह रहा हूँ लख दी लानत।
हाँ हाँ ठीक।
हाँ तो बाबर आजम का वो हो गया, बाबर आजम को चलती सीरीज के बीच में से उठा के फेंक दिया।
हाँ हाँ। चलती सीरीज में शाहीन शाह अफरीदी के साथ।
पाकिस्तान पाकिस्तान इंग्लैंड, अरे शाहीन शाह अफरीदी उनके बेस्ट फ्रेंड है ना, आपस में इतनी बढ़िया फ्रेंडशिप चल रही है।
<laughs> बहुत बढ़िया फ्रेंडशिप है, कोई नहीं कह रहा उनकी लड़ाई झगड़े हो रहे हैं लॉकर रूम में, ऐसा कोई नहीं बोल रहा है।
और बीच में वसीम अकरम तो बिल्कुल ही नहीं बोल रहे हैं, हाँ, और बासित अली भी नहीं बोल रहे हैं।
हाँ, उसी नहीं बोल, पाकिस्तान में बिल्कुल बात ही नहीं कर रही इस बारे में।
एक बंदा बोल रहा था साथ में, नसीम शाह, वो भी बाहर, क्या तू भी निकल, क्या
कौन? तो तू फ्रेंडशिप कर रहा है, तू इनके साथ फ्रेंडशिप कर रहा है, किसकी साइड है तू, किसकी साइड है? कह रहा है मैं क्रिकेट की साइड हूँ, तो तू भी बाहर जा, चल तो तू निकल, तू जाके, तेरे को ज्यादा बात करनी है जर्नलिस्ट, इंडियन जर्नलिस्टों से वहां पे है
तू निकल। इन नसीम शाह, नसीम शाह को उसका वो मिला है सिला।
क्या? क्या? हाँ
बच्चों के जब ऑटोग्राफ बाबर साइन नहीं कर रहा था ना, पीछे आके कहता कोई बात नहीं बच्चे, मैं मैं साइन कर देता हूँ, मैं बाबर भाई के साइन भी कर दूंगा, तू बाबर बनेगा, तेरे को बाबर बनने का शौक है, तू भी निकल, तू भी निकल।
मैं कर देता हूँ। हाँ तो बाबर नहीं कहोगा <laughs> तू भी निकल, तू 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 बाबर की तरह ही बन, चल चल निकल यहाँ से। और उन्होंने कहा, बाबर ने कहा एक ही शर्त पे बाहर जाऊंगा, <laughs> न, नसीम को भी निकालोगे।
किस रेट पे?
<laughs> उन्होंने कहा ठीक है बाबर भाई, आपकी ये बात भी मान लेते हैं।
<laughs> बाबर भाई का तो कुछ कह नहीं सकते ना, बाबर भाई से तो सवाल ही करा था कि जसप्रीत बुमराह या नसीम शाह किसको लोगे आप बॉलिंग डालने के लिए आखिरी ओवर में अगर थोड़े से रन बचे हुए डिफेंड करने के लिए, क्या नसीम शाह बुमराह नहीं लेगा?
हाँ। हाँ हाँ कह रहे नसीम शाह। <laughs> अरे बाबर भाई, आपके अंदर थोड़ी सी भी अकल होती तो आप शायद आज टीम के अंदर होते, बाहर नहीं बैठे होते। और बुमराह को काश आपने चूज कर लिया होता जब आपसे सवाल पूछा गया था हाइपोथेटिकली। वैसे आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा कभी जीवन में कि आप बुमराह से बॉल डलवा सको।
लेकिन बुमराह से तो ये वैसे भी आउट हुए थे ना, रमीज राजा ने जब वो अपने एक शो के अंदर बाबर को बुला के बोला कि बुमराह आ रहे हैं, वो बॉल डालेंगे, पीछे स्लिप लगी हुई है, वहां पे सेकंड स्लिप लगी है, बुमराह की बॉल आएगी, क्या करोगे?
हाँ। हम्म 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 हम्म
कह रहे टी ट्वेंटी में थोड़ी होता है रमीज भाई, क्या बात कर रहे हो। हाथ तो हाथ, यहीं से बॉल का टप्पा, जरा सी बॉल आगे पीछे हुई, स्लिप में कैच दे बैठे बाबर आजम।
अच्छा, मैं, मैं, मैं कुछ और कहने वाला था। स्लिप में जो है वो बाबर आजम कैच दे बैठते हैं, पर भाई देखो नसीम, शाहीन और बाबर बाहर तो गए हैं, पर इस पे जो ये फैंस है ये क्यों इतने बावले हो गए और ये पाकिस्तान के इंटरनल बंदे ही क्यों इतने बावले हो रहे हैं, ये फालतू बातें क्यों कर रहे जा रहे हैं?
भाई एक तो उनसे हजम नहीं हुआ कि Kamran Ghulam आया नंबर चार पर बैटिंग करने मेरे किंग की जगह, और किंग की जगह मार ली उसने, जगह ऐसे हथिया के मार ली, वो जगह अपनी कर ली।
हाँ। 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 किंग की जगह पे भाई सही में यार 118 रन मारे भाई, मतलब 118 बाबर को मारे हुए शायद 18-20 मैच मिला लोगे बाबर के तब जाके ये 118 रन बनेंगे।
नहीं, मजे की बात तो यही है ना कि अभी भी ये लोग हर तरह से मतलब विराट कोहली से कंपैरिजन करने, इन लोग को अभी भी शर्म नहीं आ रही है।
हाँ बताओ।
और वहां पे फखर जमान जो ट्वीट करते हैं और वहां पे विराट से कंपैरिजन करते हैं कि विराट के भी तो तीन साल थे।
और फखर जमान तो हैं अभी टीम के पार्ट ना, मतलब कॉन्ट्रैक्ट में तो हैं वो पाकिस्तान के।
हाँ मतलब रिटायर्ड नहीं है। हाँ हाँ
विराट कोहली से कंपेयर कर दिया इन्होंने बाबर आजम को कि जब विराट कोहली की फॉर्म खराब चल रही थी, जब विराट कोहली का रफ पैच चल रहा था, तब विराट की भी एवरेज ऐसी होती थी जैसी बाबर की है। और गलत मलत कहीं से इन्होंने स्टैट्स उठाए और अपने किसी एक इंटरव्यू में फेंक के मारे कि भाई विराट ट्वीट पे फेंक के मारे।
नहीं इंटरव्यू नहीं, इन्होंने ट्वीट पे फेंक के मारे। और मजे की बात यह भी है कि जब इन्होंने ये कर दिया, एक तो अंग्रेजी और पाकिस्तान बहुत दूर का रिलेशन है।
हाँ हाँ EGM, bring me the mathematics.
हाँ जी, तो हिसाब ला क्या वो वाला हिसाब है इनका। और ये कह रहे हैं कि जी Virat Kohli during his rough stretch between 2020 and 2023।
जी
देखो अगर लिटरल हम हिसाब लें बिटवीन 2020 एंड 2023, तो मतलब ये हो गया कि ये 21 और 22 की बात कर रहे हैं।
हाँ हाँ ट्वेंटी ट्वेंटी में तो वैसे ही मैच नहीं है,
अंग्रेजी अंग्रेजी का हम सीधा सीधा हिसाब लगाते हैं, ठीक है जी।
अनुवाद कर रहे हैं।
अगर आप किसी चीज के बिटवीन बोलो तो आप बीच का ही उठाते हो, तो बिटवीन 2020 और 2023 के बीच में क्या आया, 21 और 22 आया।
हम्म हाँ इक्कीस और बाईस आया
इन्होंने उसके स्टार्ट्स नहीं दिए, इन्होंने स्टार्ट्स जो दिए ना ये साल गिना के, अगर ये बोलते बिटवीन के बदले फ्रॉम, कि फ्रॉम 2020 टू 2023, तो इनको पांच साल के देने पड़ते कि 20 चार साल के, ठीक है ना, बीच के दो और आखिर के दो।
है। हाँ हाँ twenty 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 one twenty two twenty twenty three, चार साल के स्टैट्स। हाँ बीस इक्कीस बाईस तेईस।
लेकिन इन्होंने जो स्टैट्स दिए वो दिए 21, 22 और 23 के,
हाँ अच्छा
ये बोल के इन्होंने दिए।
अच्छा,
और पता ये चलता है कि 23 के अंदर तो जी उनके ये स्टैट्स थे ही नहीं,
फिर गलत स्टैट्स।
तो तो इन्होंने एक साल खा लिया बीच में और मेंशन कर दिया 23 भी।
हाँ
तो तीन साल के इन्होंने स्टैट्स दिए जिसमें 23 के स्टैट्स इंक्लूडेड नहीं थे, और 23 में उनकी 55 की एवरेज थी, और यहाँ पे गिना रहे 19, 28 और 26।
हम्म हाँ तेईस में तो भाई Virat Kohli full power form में थे, सेंचुरी है सेंचुरियां मार रहे हैं।
अब यही तो दिक्कत है, अब यही वजह है कि नीचे ट्विटर ने खुद ही, यानी कि एक्स ने, उन्होंने खुद ही नीचे लिख दिया है कि this post inaccurately exaggerated Virat Kohli's form dip.
हाँ है Twitter वालों ने क्या दिया?
Twitter
<laughs> कह रहा है एक्स एक्स नहीं बोल दिया भाई प्लीज, ये बंदा बेवकूफ हो गया, ये कुछ ज्यादा अपने पे ग्रेड से ऊपर बोल रहा है, इनको इनकी बात मत सुने आप,
नहीं म, मतलब लोगों ने रिपोर्ट कर दिया कि भाई आप आपकी जो आप जो स्टार्ट दे रहे हो वो ठीक नहीं है, ये ये सही नहीं चल रहा आपका जो है।
गलत स्टैट दे रहे हो आप। अच्छा यार ये कैसा सा आदमी है भाई ये, और वो भी आप पाकिस्तान, चलो ठीक है ये है कि आप बाबर आजम का स्टैंड ले रहे हो कि आप उनका साथ दे रहे हो, पर किसी के बारे में गलत स्टैट्स दे के तो आप ये कंपैरिजन मत करो ना। वैसे तो
नहीं स्टार्ट पता स्टार्ट्स क्या है कि उन्होंने स्टार्ट्स अपनी तरफ से ठीक दिए, लेकिन बहुत चीजें ना वो बीच में से मिस कर गए, कॉन्टेक्स्ट नहीं दिया चीजों को।
हाँ अच्छा कि वह ऐसे ही बस लिख दिए, नंबर लिख दिए
कि 20, 21, 22 उन्होंने बता दिया, 23 के अंदर जो बढ़िया करा था वो भी साल इन्होंने इंक्लूड कर दिया, लेकिन उसकी एवरेज नहीं बताई।
हाँ।
उसके अंदर तो भाई वापस एकदम।
हाँ। रिवाइव किया, जहां से वो अफगानिस्तान के खिलाफ सेंचुरी आई थी टी ट्वेंटी में, वहां से तो भाई Virat Kohli back in form आ गए थे। अब जाके 2024 बोलते तो हम मानते कि चलो ठीक है फिर दोबारा से थोड़ा सा रफ पैच चल रहा है विराट कोहली का।
और इस सब के बीच में भी उनकी एवरेज भले इतनी आ रही थी, लेकिन बीच में उनके फिफ्टीज वगैरह आते जा रहे थे, सेंचुरी नहीं आई ना।
हाँ भी बंदे जो है हाँ
और दो साल से बाबर आजम की टेस्ट में कोई फिफ्टी नहीं आई, ऑलमोस्ट दो साल से सत्रह इनिंग्स हो गई हैं, कोई फिफ्टी नहीं है।
फिफ्टी ही नहीं है लो
फिर ये कह रहे हैं कि नहीं विराट कोहली को तो इन्होंने रख लिया था, उसको तो बाहर नहीं किया था।
भाई, तो इंडिया जीत रही थी, आप बांग्लादेश से हार रहे हो, इंग्लैंड से इनिंग डिफीट हो रही है आपकी साढ़े आठ सौ साढ़े आठ सौ रनों में, तो ऐसा थोड़ी होगा, जरा सी बॉल इधर उधर हुई नहीं कि तो आपकी तो हो जाती है ना काम तमाम। तो हाँ रिकॉर्ड फट गए सारे।
फट गए सारे रिकॉर्ड्स। करेक्ट
तो यही हुआ है, देखो दिक्कत चल रही है पाकिस्तान में, बड़ा मसला चल रहा है आटे दाल की प्रॉब्लम से हट के जो यहाँ पर इशू आ रखा है वो आ रहा है कि पाकिस्तान की क्रिकेट कैसे चले। अब इन्होंने चैंपियंस ट्रॉफी ले लिया है, इन्होंने पैसा लगा दिया है, हम मुल्तान का स्टेडियम बढ़िया बनाएंगे, हम कराची का, रावलपिंडी का, लाहौर का, सारे स्टेडियमों में पैसे लगाए जा रहे हैं। अरे किस बात के पैसे लगा रहे हो जब आपकी टीम ऐसी है? आप इन्हें क्रिकेट खिलाना बंद करें, आप ये सारा पैसा जो है वो जेवलिन में लगवाओ। <laughs> आप जेवलिन जेवलिन अरशद नदीम पे लगाओ यार आप पैसे।
है जी। अच्छा अरशद नदीम,
ये ये जिन लोगों से कुछ नहीं हो रहा उन पे आप पैसे पे पैसे लगाए जा रहे हो, आप लड़ाइयां लड़ रहे हो कि चैंपियंस ट्रॉफी तो हमारे यहाँ ही होगी, जो मर्जी हो जाए, जैसा मर्जी हो जाए, ऐसा हो जाए, वैसा हो जाए। लेकिन भाई जिस पे आपको पैसा लगाना चाहिए, जो सच में आपको ओलंपिक गोल्ड दे के जा रहा है बंदा, ओलंपिक रिकॉर्ड, वर्ल्ड रिकॉर्ड बना रहा है, उस बंदे पे आप पैसे नहीं लगा रहे हो और इधर उधर के स्पोर्ट्स पे लगाओ। कुल मिला के सात आपके एथलीट जाते हैं ओलंपिक्स खेलने के लिए, तो इन हम्म डेलीगेट्स जा रहे हैं।
और उससे बड़े इनके वो गए थे और डेलीगेट्स, ज्यादा ज्यादा लोग इनके सपोर्ट स्टाफ के बन के गए थे कि भाईजान हम भी देख लें, घूम लेंगे थोड़ा सा, एफिल टावर क्या होता है।
हाँ हम भी हम भी देखे, थोड़ा सा फ्रांस हो जाए, हाँ पेरिस जरा घूमा है। अभी वो एल ओलंपिक्स में भी देखना, भर भर के दो तीन वो जाएंगे इनके एथलीट और अब तीस जाएंगे बंदे पीछे से सपोर्ट स्टाफ के।
हाँ बड़ा जरूरी होता है भाई, बड़ा जरूरी होता है।
बहुत जरूरी है इनकी इनकी थोड़ी मरम्मत करनी पड़ती है बच्चों की।
भाई बड़ी बड़ी देगों में बिरयानी बनती है तो उठाने के लिए बंदे ज्यादा भी तो लगते हैं,
<laughs> बंदे हाँ हाँ बिल्कुल, तो उनका पासपोर्ट वीज़ा बिल्कुल तत्काल में कराना पड़ता है इनको, तो चल, चलता ही होगा, चलता ही होगा भाई।
उधर भी तत्काल चलता है। <laughs> चलता ही होगा।
हाँ यार अब्बा चला दे <laughs> पासपोर्ट।
वाह
तो यही है देखो भाई, कुल मिला के सिस्टम तो यही निकला है।
तो बाबर वापस आ रहे नहीं आ रहे?
बाबर वापस आएंगे, आएंगे।
आएंगे। वैसे शोएब भाई कह रहे हैं कि अगर बाहर निकालना था तो निकाला, चलो बीच सीरीज में नहीं निकालना चाहिए, तो बेइज्जती है।
हाँ बे, तो बेइज्जती होनी बनती है, बंदे के दिल पे नहीं लगेगी जब तक बात, तब तक कैसे कम बैक करेगा। ईशान किशन को देख लो यार, रख रख के रन मारे, उसके दिल पे लगी ना जब वो स्टार बना के उन्होंने लिखा कि Ishan Kishan is specially not considered for this annual BCCI contract.
सही बात, सही बात है।
अब वो रन मार रहा है, चाहे दुलीप ट्रॉफी हो चाहे कोई भी ट्रॉफी हो, वहाँ बिच्चा बाबू टूर्नामेंट में भी वो रन मार रहा है, हर जगह वो रन मार रहा है बंदा। इसलिए बाबर को भी दिल पे लगेगी तभी मारेंगे रन।
लेकिन वो तो कह रहे हैं कि बाबर का हैप्पी बर्थडे था तो उनको रेस्ट दिया था।
अच्छा ये रेस्ट है
पता नहीं कौन सा रेस्ट है ये, हमें तो ड्रॉप सा सुनाई पड़ रहा है।
ये, हाँ ये आ, आपको, आप जिसको रेस्ट बोलते हो, हमारे लिए यहाँ पे वो ड्रॉप होता है, <laughs> आप लोगों को मालूम नहीं है ये बात।
एक चीज और है, मैं तो ये भी कह रहा था, मैंने कहा इन्होंने भी ताज़ा ताज़ा अपनी सिलेक्शन कमेटी के अंदर अलीम दार को इन्होंने इंक्लूड कर लिया है।
हाँ हाँ
भाई क्या टॉप लेवल के अंपायर, मतलब इतने बढ़िया लेवल के अंपायर, वो उनके डिसीजन गलत नहीं होते ना आमतौर पे, ये भी गलत नहीं था।
हम्म <laughs> वाह भाई वाह, ये गुड कैच। ये जो देखो अलीम, अब एम्पायरों को आप लोग वो क्लोजली गेम फॉलो करते हैं, बताओ।
ICC umpire of the year बनते थे यार वो, मतलब साइमन टॉफल और अलीम दार, मतलब दो उस लेवल के बंदे जो कभी गलत देते ही नहीं थे, उनकी आंखें हॉका से ज्यादा तेज थी।
हम्म तो वही आंखें अब जो है वो प्लेयरों को देख रही है, जब इतने करीब से उन्होंने बैटिंग देखी है, सारा मैच उन्होंने यहां से देखा है होता हुआ, तो अब उनसे ज्यादा कौन बेहतर बता सकता है कि ये बंदा खेल सकता है या नहीं खेल सकता।
बा जी बा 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 बा। और सारे खिलाड़ी जो जो सेटिंग करके बैठे होते हैं, जो जो जुगाड़बाजी में लगे होते हैं, फील्ड में जो करते हैं, आगे पीछे जो करते हैं, अंपायरों की नजर होती है, उन्होंने पकड़ लिया यहाँ पे।
हाँ हाँ लो, हाँ कह रहा भाई अब आपकी कैचिंग हो गई है। पर आप देखो यार, ये जो पाकिस्तान के साथ मसला चल रहा है, ये जो शाहीन, नसीम और बाबर जो बाहर गए हैं, आप लोग बताओ क्या इनका वापस आने का कोई भी क्राइटेरिया आपको लग रहा है टीम में कि आना बनता है, इनका जगह बनती है टीम के अंदर या नहीं? ये
इन इनके लिए लगाना चाहिए, जाओ पहले दोबारा डेढ़ सौ पे फेंक के आओ, क्योंकि ये डेढ़ सौ बोलते बोलते कब एक सौ पच्चीस पे आ गए समझ ही नहीं आया।
<laughs> डेढ़ डेढ़ सौ तो रन खाने लग गए हैं भाई ये इंग्लैंड से।
नहीं वो तो चलो, वो तो चलो अपनी जगह है, लेकिन मैं कह रहा हूँ डेढ़ सौ पे फेंकने वाले एक सौ पच्चीस पे डाल रहे हैं, fastest ball, fastest ऐसे ही चल रहा है।
fastest fastest ball 125, ये क्या चल रहा है भाई? आपको हर्षल पटेल एकेडमी में आपने एडमिशन ले लिया है क्या? ये कर क्या रहे हैं यार? पर आप
ये हमें बोलते हैं ना भागते हुए स्पिनर, भागते हुए स्पिनर।
भागते हो इस हम्म
अब बताओ कौन भागा है यहां से, भगौड़ो
और हाँ मयंक यादव देखा है आपने? है एवरेज स्पीड 145, बताओ अब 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 हो सकता है, अब ये करके दिखाओ, हाँ, तब बात करेंगे।
बताओ। अबे डेढ़ डेढ़ सौ वालों को तो हमने टीम से कंसिडर करना बंद कर दिया है।
<laughs> हाँ वो बेचारा बैठा हुआ है डेढ़ डेढ़ सौ डाल के, एक सौ अड़तालीस उसकी जहां बॉल हुई उसकी टीम में जगह नहीं बनी।
उमरान मलिक को देख लो, बताओ।
पर आप लोगों भी टीम में जगह बना नहीं पा रहे हो। पर आप लोग बताओ जो हमारे व्यूअर्स हैं कि ये बाबर आजम को फिर से कैप्टन कब बनाया जाएगा?
वैसे बुमराह भाई की भी फास्टेस्ट 153 है।
अच्छा जी भाई वाह यार, लो हमारे बुमराह, बुमराह हर चीज में ओके रिपोर्ट बंदे हैं भाई।
हाँ जी, वाह जी वाह।
तो आप लोग कमेंट करके बताओ कि ये बाबर आज़म जो है ये कब कैप्टन बन के वापस आ जाएंगे और ये पाकिस्तान की क्रिकेट कभी रिवाइव कर भी पाएगी या, या इनको ये जिम्बाब्वे और भूटान और नेपाल के साथ ही डाल दें खेलने के लिए।
या फिर बाबर भाई वही है जैसे हमने शुरुआत करी थी, अंदर बाहर अंदर बाहर अंदर बाहर अंदर बाहर अंदर बाहर, यही होता रहेगा उनके साथ।
हम्म।
जो भी लगेगा आपको, जो भी लग रहा हो आपको कमेंट्स में बता दो यार।
बिल्कुल यार, तब तक हम चलते हैं ये क्रिकेट पे और पाकिस्तान क्रिकेट पे और माल मसाला इकट्ठा करने के लिए। मेरा नाम है Prashant Kapoor और आप देख रहे हैं स्विच।
मैं Abhishek Manchanda, Switch.